हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा नाश्ता लेकर आई हूँ जो डीप फ्राई नहीं है, बहुत जल्दी बन जाता है। मटर का एकदम शानदार दोस्तों ये स्टार्टर है। हर ब्रेकफास्ट में, इवनिंग स्नैक्स में या फिर पार्टी, आप किसी में भी इसको बनाइए, बन भी जल्दी जाएगा और सब आपकी तारीफ़ बहुत करेंगे। अगर ताज़ा मटर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे फ्रोज़न से भी बना सकते हैं। मैंने इसको डीप फ्राई नहीं किया है, बहुत जल्दी सिर्फ पाँच मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है। थोड़ा सा ट्रिक्स है, थोड़ा सा समझदारी है और ये बहुत अच्छे और हेल्दी बन जाते हैं। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तीन से चार उबले हुए आलू हैं जिन्हें बहुत अच्छे से उबाला है। ब्रेड क्रम्स हैं, ताज़ी जो ब्रेड है उन्हें मिक्सी में चलाकर ब्रेड क्रम्स बना लिया है। हरा धनिया है दोस्तों, हरा धनिया एकदम बारीक काट लिया है, हरा हरा लगेगा हरी मटर के साथ में, बहुत अच्छा टेस्ट देगा। दो प्याज है जिन्हें बहुत बारीक से मैंने काट लिया है। हरी मिर्ची हैं तीन से चार जिन्हें बारीक बारीक काट लिया है और आधा इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। और ये हमारी ताज़ा मटर है, मेरे पास ताज़ा मटर थी, एकदम मीठी मुलायम ताज़ा मटर है। दोस्तों आप इन्हें ले लीजिए। मैंने एक भगोनी में पानी डालकर इसे रख दिया है। हम एक सीक्रेट इसका कलर इसी तरह रखना है तो मैंने इसमें आधा चम्मच नमक डाल दिया है। नमक डालने से क्या होगा कि इसका कलर बिल्कुल भी नहीं बदलेगा, एकदम हरी बनी रहेगी। सिर्फ पाँच मिनट मैंने इसको उबाला और फिर एक साधारण अपनी जो छलनी होती है इससे इसको छान लिया है। आप देख सकते हैं मटर अस्सी प्रतिशत तक गल भी गई हैं और इसका कलर भी कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। मिक्सी के जार में जस्ट मैंने तीन से चार सेकंड में व्हिप करके इसको हल्का सा क्रश कर लिया है। सबसे पहले मैंने अपनी एक बाउल में दोस्तों अपने आलू ले लिए हैं, उसके बाद हरा धनिया डाल दिया है, अदरक डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे। एक एक करके हम अपनी इसमें सामान ऐड करते जाएँगे। आलूओं का अच्छे से उबला होना बहुत ज़रूरी है, ध्यान से उबालिए, कोई भी गांठें वगैरह ना रहे। अगर आपको लहसुन का स्वाद पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा लहसुन भी ऐड कर सकते हैं। दो बड़े चम्मच ताज़ा ब्रेड के क्रम्स मैंने इसमें मिक्स किए हैं, मैंने कोई भी मैदा ऐड नहीं किया है। फिर प्याज डाले हैं और उसके बाद जो हमारी हरी मटर थी जिसको मैंने क्रश किया था वो इसमें डाल दिया है। अब इसमें आइए दोस्तों मसाले ऐड करते हैं। स्वाद अनुसार आप नमक डाल दीजिए। चौथाई चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है। और सबसे ख़ास बात, सिर्फ इसमें एक चम्मच चाट मसाला डाल दीजिए। घर का बना हुआ चाट मसाला है, इसकी रेसिपी गरम मसाला पेज में आप चेक कर सकते हैं और कोई भी मसाला डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चाट मसाले के अंदर सभी मसाले हैं। हाथों की सहायता से इसे अच्छे से इसका एक सॉफ्ट डो जैसा तैयार कर लीजिए, कोई गांठ वगैरह ना रहे, एकदम हरा हरा मुलायम सा बनके तैयार है। अब इसे हम अपने मनपसंद शेप में बना लेंगे। बाज़ार में बहुत आसानी से दोस्तों इस तरह के शेप कटर मिल जाते हैं। मैंने हार्ट शेप के बनाए हैं, बहुत अच्छे दिखाई दे रहे हैं, इजीली मिल जाते हैं। आप इसको ले लीजिए, इससे बना लीजिए। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, कटलेट के शेप में गोल गोल बना लीजिए। इस तरह मैंने अपने हार्ट शेप बना के बना रख लिए हैं। अब सबसे पहले दोस्तों हमें इसे क्या करना है, इसे हमें थोड़ा सा जो हमारा ब्रेड क्रम्स था उसे कोट करना है। ऐसा करने से तेल भी बहुत कम लगेगा और ये क्रिस्पी भी बन जाते हैं। आप इस तरह कोट ज़रूर कीजिए। कोट करने के बाद में मैंने इसे साइड में रख दिया और गैस चालू किए। एक पैन लिया जिसमें बहुत थोड़ा सा तेल डाला है, सिर्फ एक बड़ा चमचा तेल डाला है, आप देख सकते हैं। इतना भी नहीं लगेगा, आप चाहे तो इसे कम में भी काम चला सकते हैं। गैस का तेल जब गर्म हो गया तो मैंने अपने मटर के कटलेट्स इसमें रख दिए। एकदम छन छन की आवाज़ आ रही है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है क्योंकि मटर की खुशबू बहुत अच्छी आती है। अलट पलट कर दोनों तरफ से पाँच से छः मिनट में ये अच्छे से क्रिस्पी एकदम सिक जाएंगे। आपको दिखाई दे रहे हैं कितने क्रिस्पी हो गए और इन्होंने तेल भी नहीं पिया है। मटर के हैं, बहुत अच्छे हैं। इसे मैंने पुदीने और हरे धने की चटनी और सॉस के साथ सर्व किया है। गरम-गरम इवनिंग स्नैक्स में, ब्रेकफास्ट में इसको बना लीजिए, आपकी तारीफ़ ज़रूर होगी। मटर के दोस्तों इतने अच्छे स्टार्टर बनने में भी आसानी से बन जाते हैं और खाने में भी बहुत हेल्दी रहते हैं। आप इसे बनाइए, बच्चों को बनाइए। कभी अगर समय नहीं है तो लंच बॉक्स में भी आप इसे बना सकते हैं। पार्टी में आप स्टार्टर, किटी पार्टी में भी आप इसे यूज़ कीजिए। मैं आपसे फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए thank you.